आज Gurujyoti Patrika मंजू गुरबानी से विशेष बातचीत कर रहा है कि आखिर ये जो रतन देवासी पूर्व विधायक रानीवाड़ा एवं पूर्व राज्य मंत्री जो है वो कौन है, इसकी पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है, वो आज हम आपको बताएँगे। मैडम, ये जो रतन देवासी है ये कौन लोग हैं, ये ये बताइए आप।
ये जो बोलता है ना सबको कि ये हमारे पारिवारिक संबंध है, पारिवारिक संबंध है, ये परिवार का मामला है, तो आज मैं बताती हूँ कि ये क्या मामला है। जैसे मैंने कहा ये जांच का विषय है, तो मैं चाहती हूँ कि सीएम साहब इस बात की जांच कराएं शुरू से लेके कि ये प्रॉपर्टी कैसे आई। और, और मेरी बात सुनिए, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि रतन देवासी है कौन जिसको इतनी माउंट आबू में छूट दी गई है कि वो रस्तों पे अतिक्रमण कर रहा है, सरकारी रस्तों पे, नालों पे। और, और ये सारी की सारी चीज़ जो मैं बोल रही हूँ ये ऐसी बेसलेस नहीं है, ये सारी जांच में प्रूव हो गई है। और मैं चाहती हूँ कि जो हमारे कलेक्टर साहब हैं, हमारे एसडीएम साहब हैं, ये एक्शन लें। किसी और की थोड़ी सी भी शिकायत जाती है तो अतिक्रमण जाके तोड़ के आते हैं। पिछले हफ्ते दो लोगों के अतिक्रमण टूटे टूटे हैं, उनकी तो कोई जांच नहीं करवाई, उनकी तो कोई सैटेलाइट मेजरमेंट नहीं करवाई। तो रतन देवासी के लिए ये स्पेशल फैसिलिटी क्यों कि उसके अगर मैं कंप्लेंट कर रही हूँ दो सालों से, जब पेपर्स पे भी क्लियर है, तो मेरे मामले में तुमको सेटेलाइट जांच करवानी है, तुमको ये रिपोर्ट करनी है, ये करवाना है, फीता लेके वो फीता लेके नाप भी करवा दी, पटवारी को भी भेजा, पटवारी भी यहाँ पे दबा हुआ है, पटवारी ने भी नहीं क्लियर किया। तभी मैंने एसडीएम को कहा था कि सर ये पटवारी भी यहाँ दब रहा है। तब जो हमारे पहले एसडीएम थे कनिष्क कटारिया जी, उन्होंने सेटेलाइट जांच के ऑर्डर्स दिए and I, I I am really thankful to him for that. और अब जब सब क्लियर हो चुका है तो क्यों अतिक्रमण नहीं तोड़ रहे हैं? क्या उसको मौका दे रहे हैं कि तू और अतिक्रमण? और यहाँ जो पहले भी पिछले एक साल पहले भी मैंने जब रात को 12 बजे ये अतिक्रमण कर रहे थे, अवैध निर्माण कर रहे थे, उस टाइम के एसडीएम को मैंने पर्सनली सुबह को जाके फोटोग्राफ्स भी दिए, वीडियो भी दिया कि सर रात को 12 बजे यहाँ पे देखो पोलो ग्राउंड के वहाँ पे कैबिन बन रहे हैं, पोलो ग्राउंड के यहाँ पे वेरांडे बन रहे हैं, अवैध निर्माण हो रहा है, तब भी उसने कोई एक्शन नहीं लिया। दूसरे का अतिक्रमण जाके तोड़ के आते हैं, नगर पालिका जाके तोड़ के आती है। तो रतन देवासी और उसके परिवार के अतिक्रमण को इतना क्या प्रशासन डर रहा है? और क्यों डर रहा है? मतलब कौन है रतन देवासी, मैं ये पूछना चाहती हूँ। मैं इनफैक्ट सीएम से पूछना चाहती हूँ कि इतनी खुली छूट क्यों दे रखी है इस इंसान को यहाँ पे कि अतिक्रमण करे, अवैध निर्माण करे, कृषि भूमि पे निर्माण करे। एक एक चीज की इनकी जांच होनी चाहिए।
ये दर्द है एक होटल व्यवसाय का जो टैक्स पेयर है, लोकतंत्र में, प्रजातंत्र में प्रजा जनता मालिक होती है। लोकतंत्र में जनता का, जनता के लिए जनता द्वारा जो शासन है वो इस देश में और राजस्थान प्रदेश में लोकतंत्र है, लोकतंत्र का राज है। लेकिन इनका कहने का मतलब ये है कि संविधान है, कानून है, नियम है, सब है, लेकिन वो रतन देवासी के लिए लागू क्यों नहीं हो रहे हैं, ये इनका दर्द है, बहुत बड़ी पीड़ा है। और ये भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है चौदह, जो सभी इस देश के हर नागरिक को समानता का अधिकार देता है, उसका जबरदस्त वायलेशन किया जा रहा है। यहाँ पे प्रशासन द्वारा को जबरदस्त तरीके से यहाँ परेशान किया जा रहा है। परेशान करने की सारी सीमाएं पुलिस और प्रशासन लांघ चुके हैं। इनका कहने का मतलब है यहाँ कोई भी शिकायत होती है, नगर पालिका जाती है उड़न दस्ता लेकर तुरंत ही तोड़ फोड़ कर आती है, ना तो कोई सैटेलाइट नक्शा जांच होती है। रतन देवासी की जब शिकायत होती है तो कोई किसी की हिम्मत नहीं होती कार्रवाई की। सेटेलाइट जांच होती है, एक एसडीएम आते हैं कनिष्क कटारिया, वो सेटेलाइट जांच करवाते हैं। सेटेलाइट जांच में सब कुछ आ गया, सब कुछ आ चुका है। रिपोर्ट एसडीएम साहब की टेबल पे है, नगर पालिका के ईओ ने रिपोर्ट बना के दी है। उसके बावजूद आज कितने दिन हो गए इस रिपोर्ट को आए हुए?
ये रिपोर्ट आ गई थी चौदह नवंबर को, ठीक है। उसके बाद तीन बार मैं गई, मुझे बुलाया गया था, तो बोला कि हाँ मैडम वो नगर पालिका से आ, क्या बोलते हैं उसको, आ, एक राइटअप लेना है, ठीक है। तो वो अब नगर पालिका के कमिश्नर देंगे वो राइटअप, उसके बाद ये क्या कार्रवाई करेंगे। टेक्निकली तो इनको सारा अतिक्रमण तोड़ना है, सारा अवैध निर्माण तोड़ना है, हर चीज़ के मैंने सबूत दे दिए हैं। मेरे सबूत छोड़ो जो मैंने नहीं, चलो मैं झूठ बोल रही हूँ तो तुम्हारी सैटेलाइट रिपोर्ट तो झूठ नहीं बोल रही है ना, जो मेजरमेंट हुई है।
सेटेलाइट रिपोर्ट में कितना अतिक्रमण आया है, आपकी जमीन पर कितना स्क्वायर फीट में अतिक्रमण आया है, रोड पे कितना अतिक्रमण आया है, और पीछे जो कांग्रेस का एक ऑफिस भी बना दिया था और अभी भी बना हुआ है, अभी तो दुकानें बनी हुई है, कांग्रेस का तो बोर्ड हटा दिया।
जी।
एक सरकारी भूमि पे अतिक्रमण करके रतन देवासी ने पीछे रास्ता है, वहां रास्ते पे अतिक्रमण करके ये बता रहे हैं, वहां पे पहले कांग्रेस का कार्यालय ही खोल दिया नेताजी ने, उसके बाद विवाद हुआ तो वो बोर्ड वोर्ड कांग्रेस के जो कार्यालय के बोर्ड हटा दिए और उसी जगह पे पहले एक एसडीएम आए थे, उन्होंने एक कलेक्टर आए थे, उन्होंने तोड़फोड़ भी की थी और कहा था ये अवैध है, लेकिन वापस कब्जा कर लिया, कांग्रेस का वहाँ पर ऑफिस बना दिया था।
जी।
तो ये कांग्रेस का जब ऑफिस बना वो, इनका कनक रेस्टोरेंट वो, सड़क पे जो इन्होंने अतिक्रमण कर रखा है वो, सैटेलाइट रिपोर्ट की जांच रिपोर्ट कितना अतिक्रमण मान रही है?
देखिए, हमारी होटल है खसरा four zero one four zero two, उसके बाजू में जो कनक डाइनिंग हॉल बनी पड़ी है वो पूरी कृषि भूमि पे बनी पड़ी है। खसरा 186 आज भी रिकॉर्ड्स में कृषि भूमि बोल रहा बोल रहा है। तो कृषि भूमि पे पहले तो कमर्शियल एक्टिविटी हो नहीं सकती और कंस्ट्रक्शन हो नहीं सकता। फिर भी यह बोलते हैं कि नहीं, हमको किसी ने, नगर पालिका ने permission the, which is not possible. मेरे और वो पेपर्स जो इसने दिए हैं वो भी फेक हैं।
कोई भी नगर पालिका, कोई भी एसडीएम, कोई भी कलेक्टर कृषि भूमि पे कमर्शियल एक्टिव, कमर्शियल निर्माण का कंस्ट्रक्शन की परमिशन नहीं दे सकता। पहले तो वो पूरा अवैध है। उसके बाद जो हमारे खसरा 401, 402 और 186 के बीच में जो हमारी ज़मीन है साढ़े चौदह फीट।
साढ़े चौदह फीट तो चौड़ाई है जो आपका सेटबैक एरिया है, और लंबाई कितनी है जो आप कह रहे हैं रास्ते में पीछे खुलती है जहां वो कांग्रेस का कार्यालय बना दिया था?
हाँ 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 हाँ। बिल्कुल, ये आगे से रास्ता था जो पीछे की तरफ खुलता था। हमारी पूरी बाउंड्री, इनफैक्ट यहाँ पे एक दीवार भी थी जो इन, इन्होंने तोड़ी थी। तो साढ़े चौदह फीट ये जो भी कनक और होटल शांति के बीच में जिस जगह पे इसने अतिक्रमण किया है, पूरी हमारी हर्ष भवन बिल्डिंग के कॉर्नर तक वो पूरी की पूरी हमारी ज़मीन है जो सैटेलाइट जांच में प्रूव हो गई है। और रही पोलो ग्राउंड के सामने जो अतिक्रमण हुआ है वो खसरा 179 है, जो सरकारी खसरा है वो जो कांग्रेस की ऑफिस जो जिसकी आप बात कर रहे हैं उसके बाजू में और, और तीन चार कैबिन्स खोल रखे हैं, रास्ते पे टेबलें और स्टूल डाल के वहाँ पे वो लोगों को खाना वाना खिलाते हैं। वो पूरा रोड पे अतिक्रमण है। वो खसरा 179 है जो पीडब्ल्यूडी का है, जो सिरोही दरबार ने नगर पालिका को दिया था। और जो पुलिस चौकी के सामने दुकानें हैं वो भी रोड पे अतिक्रमण है। वो खसरा 403 है जो सेटेलाइट जांच में अगर आप खस, पब्लिक रोड्स की मेजरमेंट भी करवाएंगे, सेटेलाइट जांच में तो आ ही गया है पूरा कि वो जो भी दुकानें हैं वो आगे से पूरा वहाँ पे रोड पे अतिक्रमण है। सेटेलाइट जांच की भी ज़रूरत नहीं, आप वहाँ पे खड़े होके देख लो, आपको पता चल जाएगा कि रोड के एक तरफ सात आठ फुट जो फुटपाथ हैं, दूसरी तरफ वो फुटपाथ तक आ गए हैं, पूरी वाइट लाइन तक आ गई है वो दुकानें, वो पूरी की पूरी रोड पे अतिक्रमण है। तो आगे की तरफ भी रोड पे अतिक्रमण हुआ है, पीछे की तरफ भी रोड पे अतिक्रमण हुआ है, हमारी ज़मीन पे भी अतिक्रमण हुआ है।
आपकी जो जमीन है चौदह फुट चौड़ी और उसकी लंबाई कितनी है जो साइड से?
उसकी लंबाई पूरी दोनों बिल्डिंग के कॉर्नर तक है और वो रिपोर्ट में क्लियर उसमें मेजरमेंट भी दी गई है कि कितना।
अप्रॉक्स कितने इसको अप्रॉक्स कितने स्क्वायर फीट का एरिया आपका पर्सनली जो सेटबैक एरिया है जो आपका है वो उस पर इन्होंने अतिक्रमण कर लिया।
हाँ। हाँ, चौदह फुट आगे से है जो पीछे जाके नौ फुट हो जाता है। वो पूरी की पूरी, हाँ, लंबाई कम से कम उसकी दोनों बिल्डिंग मिला के समझो ना तीस पैंतीस फुट तो होगी।
लंबाई
वो पूरा का पूरी मतलब हमने सेटबैक एरिया छोड़ी थी ना, जैसे कोई बिल्डिंग बनाई जाती है तो आपको तीनों तरफ या चारों तरफ उतनी जगह छोड़नी पड़ती है।
ठीक है, वो पीछे जाता है रास्ता।
वो सेटबैक एरिया हमने छोड़ी थी, वो मेरे प्लान्स में क्लियर है। मैंने प्लान्स दिखाए थे, फिर भी इन लोगों ने कहा नहीं सैटेलाइट जांच करवानी है, तो मैं इनफैक्ट कहा कि हाँ करवाओ, तो एग्जैक्टली आपको पता चलेगा कि मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। तो अब जब क्लियर हो गया है तो तुम अतिक्रमण क्यों नहीं तोड़ रहे हो, किसके लिए वेट कर रहे हो? मतलब मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊँ, तुम ये वेट कर रहे हो कि मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊँ, या मैं टीवी में और इंटरव्यूज़ दूँ, या मैं सीएम साहब से पर्सनली मिलूँ। मैं इनफैक्ट उनसे पर्सनली मिलना भी चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि वो मुझे टाइम दें, सिर्फ पंद्रह मिनट का टाइम दें, मैं हर चीज़ सबूत के साथ उनको दिखाऊँगी कि उनकी आड़ में, कांग्रेस की आड़ में यहाँ पे क्या क्या हो रहा है माउंट आबू में।
होटल व्यवसायी बड़ा परेशान किया जा रहा है, लाखों रुपए का ये टैक्स भरते हैं। बड़ी दयनीय स्थितियाँ हैं माउंट आबू की। एक कांग्रेस का नेता रतन देवासी, पद उसके पास कुछ है नहीं, ना वो विधायक है अभी। विधायक भी हो तो गलत काम थोड़ी कर सकते हैं, कोई उनको नहीं है अधिकार। बहुत ज़्यादा परेशान किया जा रहा है, प्रशासन पूरी तरह से उसको बचाने में लगा है। ये इनका कहना है नगर पालिका से लगा के एसडीएम, जिला कलेक्टर, संभागीय आयुक्त, कमी-, कमिश्नर, सबको ये मुख्यमंत्री कार्यालय तक, ओएसडी तक ये सारी लिखित में कार्रवाई कर चुके हैं, कोई सुनवाई नहीं हुई। हाईकोर्ट गए, हाईकोर्ट ने आदेश दिया 2021 में इस पूरे जो मसला है उसको सॉर्ट आउट करना था, नहीं किया गया। कमेटी बनी, बार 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 इनको परेशान किया जा रहा है। अब इनका दर्द ये है कि सरकारी भूमि पे, हमारी भूमि पे क्या अतिक्रमण, पीआईएल लगी हुई है, सरकारी ज़मीन पे किया है, हाईकोर्ट का आदेश है। प्रशासन ना हाईकोर्ट के आदेश को सीरियस ले रहा है, पुलिस ना कानून संविधान को सीरियस ले रही है। यहाँ ऐसा एक पूरा दूषित माहौल है पूरा, बड़ी परेशान है ये जो हमारे साथ बैठी हैं मैडम, फिर भी संघर्ष जो कर रही हैं उनको एक बार फिर गुरु ज्योति पत्रिका की पूरी टीम एक लाख से ज़्यादा सलाम करती है। और इन्होंने जो जंग लड़ी है वो कोई नहीं लड़ सकता। कारण यह है कि रतन देवासी यहाँ पे लोगों को डराता है, धमकाता है। रतन देवासी एक्चुअल में डराता धमकाता, जैसे वो यहाँ अपना जो बताता है कि भाई मेरे से ज़्यादा यहाँ, यहाँ चार पांच लोग हैं जैसे माउंट में, वो एक गिरोह के रूप में काम कर रहे हैं, आपने बताया मुझे। वो तो ये रतन देवासी करता क्या है यहाँ पे, लोग डरते क्यों हैं इससे?
लोगों को देखो पता नहीं था कि इसने खुद अवैध निर्माण और अतिक्रमण कर रखे हैं, तो ये क्या कर, ये क्या करता है, लोगों को डराता है कि तेरा ये रूम तोड़वा दूंगा, तेरे पतरे तोड़वा दूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, मैं सीएम के बहुत क्लोज हूँ, मैं इसके बहुत क्लोज हूँ, मैं इसके बहुत क्लोज हूँ। और कुछ एक दो लोग हैं जिनको मैं, मैं नहीं जानती, ये फ़ोन करवा देता है, ये नगर पालिका पे प्रेशर डलवाता है, ये एस डी एम्स पे, कलेक्टर्स पे किसी न किसी से फ़ोन करवा के प्रेशर डलवाता है, पुलिस पे प्रेशर डलवा, बस एक है ना, एक ऐसी ऑरा क्रिएट करके रखी है कि मैं एमएलए था। अरे एमएलए थे तुम तो उस टाइम पे थे, आज तो तुम कुछ नहीं हो ना।
नहीं, एमएलए हो जाएगा तो वो सरकारी जमीन पे अतिक्रमण करेगा क्या? कहाँ लिखा हुआ है?
वो कहीं लिखा नहीं हुआ है, बस ये, ये अज्यूम्ड है यहाँ पे कि ये कुछ भी कर सकता है। मैं वही सीएम साहब से पूछना चाहती हूँ कि इस ऐसा क्या है कि यहाँ पे लोग कार्रवाई नहीं कर रहे हैं इसके खिलाफ, और ऐसा क्या है, ये था एमएलए यार एक टाइम पे था, आज थोड़ी है वो, आज तो कुछ भी नहीं है। आप देखो तो 2014 के बाद तो कुछ भी, 15 के बाद तो कुछ है भी नहीं। जब पूर्व में कोई पोस्ट नहीं है, चलो पोस्ट होती भी, आज बिना पोस्ट के भी लोग इतना डर रहे हैं, प्रशासन डर रहा है, तो पोस्ट होती तो क्या, क्या होता है यहाँ पे, तो मेरा तो मर्डर हो जाता रोड पे।
बड़ा सवाल है ये कि आज उनके पास कोई पद नहीं है, केवल कांग्रेस के नेता हैं, पीसीसी के मेंबर हैं। ये मामला होने के बाद उनको पीसीसी का मेंबर भी बनाया गया। उसको ऐसे समझिए आप कि भाई इन्होंने एक महिला को परेशान किया और मुकदमे दर्ज हुए, आरोप लगे, हाईकोर्ट तक मामला मसला पहुंचा, उसके बाद एक गिफ्ट दे दिया पार्टी ने। पार्टी की मानसिकता बता रहे हैं कि भाई इसने एक महिला के साथ बहुत अच्छा किया, इसको अपन क्या है पीसीसी में ले लेते हैं। ये मानसिकता है जिन्होंने भी इनको इनको तुरंत Gurujyoti Patrika मांग करता है, तुरंत कांग्रेस पार्टी मुख्यमंत्री जी संज्ञान लें। बड़ा संवेदनशील मामला है, राजस्थान की पूरी प्रतिष्ठा दाव पे लगी हुई है। ये महाराष्ट्र की मूल निवासी है, यहाँ की ये बहू है इस प्रदेश की, एक बहू को परेशान किया जा रहा है यहाँ पे। मुंबई की निवासी है मूल, यहाँ और वहाँ के माहौल में जब ये देखती है तो बहुत परेशान होती है, लेकिन ये हिम्मत नहीं आ रही, ये लड़ रही है। मुख्यमंत्री जी से भी ये मिलेगी ऐसा इन्होंने बताया और अपनी पीड़ा बताएगी। कैमरामैन जितेंद्र कुमार के साथ मैं वीरेंद्र राजपुरोहित, Gurujyoti Patrika, माउंट आबू।